एक रात में आप अपनी फटी एडियों को ठीक कर सकते हैं, सौफ्ट नर्म मुलाइम कर सकते हैं अच्छा इस मौसम में क्या है ना कि बच्चों के गाल पट जाते हैं, होन पट जाते हैं, कोहनिया पटना स्टार्ट हो जाती हैं तो ये रेमेडी इन सब को ट्रीट करेगी, सिर्फ एक रात का चैलेंज दूँगी, एक रात अगर आप इसे लगा लेते हैं ना, देन देखिएगा क्या मैजिक होने वाला है ज़रत है तो सेफ इस वीडियो को ठीक से देखने की, समझने की और फिर इसको इस्तमाल करने की जैसा के मैं बताऊंगी तो चलिए चलते हैं और अपनी हील ट्रीट्मिन्ट रेमेडी स्टार्ट करते हैं सबसे पहले यहाँ पर मैं लूँगी एक अदत मोम बती, आपको मार्केट से एजिली मिल जाती है जब लोड शेडिंग होती है तो यह बहुत एजिली मिल जाती है यहाँ पर मैं लूँगी एक मोम बती, हमने इसको हाफ यूज़ करना है ठीक है आप इसे grate कर लीजिए चुटे चुटे पीसिस में या पी कट कर लीजिए grate करने के बाद इस मोम को मैं डाल दूँगी एक बाउल में और साथ में एड़ कर लूँगी वेजलीन वन टेबल स्पून वेजलीन आपके पास किसी भी ब्रैंड का है, किसी भी कंपनी का है जो भी है आप वो यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं नेक्स्ट मैं इसमें एड़ करूंगी टू टेबल स्पून दो चमच सरसों का तेल यानि के मस्टर ओल इसकी जगा आप ओलिव ओल भी इस्तमाल कर सकते हैं ठीक हो गया, अब मैं इसमें एड़ कर दूँगी दो चमच ही कोकोनट ओल यानि नारियल का तेल अब बात आती है समझने की, अब आपने क्या करना है, एक पैन लेने है, उसमें आपने एक रुमाल रख लेना है और उसमें रख देना है इस बाउल को, देन आपने इसमें डालना है पानी और इसे हीट पर रख देना है जब तक कि आपका पूरा जो हमने मैटीरियल इसमें एड़ के है, जो जो हमने इंग्रीडियन्ट एड़ की है, वो अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाते बहुत ही एजीली आपको पान से दस मिनट के बाद लगेगा कि ये सब कुछ मैल्ट होना स्टार्ट हो गया है तो आपने इसे मिक्स करते रहना है इस तरह से, तो ये देखिए हमारे इंग्रीडियन्ट एचे से मैल्ट हो गए है अब मैं इसमें डाल दूँगी एक चमच कॉन फ्लॉर लेकिन हमने इसे डारेक्ट एड नहीं करना इस तरह से हमने इसको डालना है थोड़ा थोड़ा हम इसमें काउन फ्लॉर यानि के मकई का स्टार्च जो सूप वगारा में आप इस्तमाल करते हैं ग्रेवी को ठीक करने के लिए इसका यूस किया जाता है ये आपकी स्कीन को बहुत जबद स्रीके से हील करता है अचा मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालती रहूँगी और साथ में जो है ना वो हमारा मेटीरियल मेल्ट हुआ हूँआ उसको भी थोड़ा थोड़ा चमत से मिक्स करती जाऊंगी अगर हमने सारा डालती है तो इसमें लंट स्पंच आएंगे जो कि हमें नहीं चाहिए ये देखिए ये भी अच्छे से मिक्स हो गया और मेटीरियल में डिजॉल्फ हो गया अब आपने बाउल को डबल बॉयलर से निकाल लेना है और इसे आपने थोड़ा सा और मिक्स करना है जब अच्छे से मिक्स हो जाए अब आपने कोई भी खाली क्रीम जार लेनी है जिसमें आप इसे लॉंग टाइम के लिए स्टोर करना साथे हैं उस क्रीम जार में इसे डाल दीजिए और बस वेट कीजिए कि ये जब तक अच्छे से ठिक नहीं हो जाता आपको कम से कम 20 मिनट वेट करना पड़ेगा 20 मिनट के बाद देखिएगा कि आपकी जबरदसी सूपर मैजिकल हील ट्रीटमिंट क्रीम रेडी हो जाएगी ये चीज़ आपके लिए बहुत जबदस है अगर इसे बना कर आप सर्दियों के लिए स्टोर कर लेते हैं तो पूरी सर्दी आपको किसी भी चीज़ की जूरत नहीं होगी जी हाँ आपके फटे होंट आपकी पटिकोन या एडियां सब ठीक होंगी वो भी सिरफ 12 गंटे में एक रात में अब बारी आती है सबके माइन में कूशन होगा के इसे लगाना कैसे है पहले आपने एडियों को अच्छे से वाश कर लेना है साफ कर लेना है और इसके बाद ड्राय कर लेना है Make sure के आपकी एडिया अच्छे से ड्राइ हो चुकी है अब आपने इस क्रीम को लेयर की सूरत में एडियों पर अप्लाइ करना है और उसके बाद प्लास्टिक रैप कर लेना है जो भी शौपर वगारा होते हैं उसको सिर्फ एडियों के अराउंड लपेट लेना है पूरी रात के लिए सुबो आप देखेंगे के मैजिक होगा आपने वाश आउट कर लेना है अगर आप अप्लाइ करना चाते हैं फटे होटो पर पडिकोनी ओपर या जो भी आपका एरिया बहुत ज़्यादे एक्स्ट्रीम ड्राइ है उस पर अप्लाइ करना चाते हैं तो एज़ा क्रीम ही आप इसे यूस करेंगे आपने प्लास्टिक रैप नहीं करना आप इस चीज़ को इस रैमेडी को बनाकर एक साल के लिए स्टोर कर सकते हैं खराफ होने वाली चीज़ ही नहीं है अपने बच्चों के लिए भी इसे बनाकर स्टोर कर लीजिएगा वीडियो कैसी लगी ये मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा और इस वीडियो के रजल्स मेरे साथ जरूर शेय कीज़ेगा मुझे आपके कमेंट का इंतजार रहता है अगर कुछ पूछना वो अपने स्कीन और हेके के मुतलिक तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं खूछ रहिएगा अपने ख्याल लखिएगा और अपने सैनल का भी